शून्य दशमलव शून्य सात दो सात को भिन्न यानी कि फ्रैक्शन के रूप में लिखें। इसके लिए इस संख्या के अंकों का स्थानीय मान यानी कि प्लेसेस वैल्यू पता कर लेते हैं। इस संख्या में शून्य दशांश स्थान यानी कि टेंस प्लेस पर है, सात शतांश स्थान यानी कि हंड्रेड प्लेस पर है, ये दो हजारवें स्थान यानी कि थाउजेंड्स प्लेस पर है और अंत में सात दस हजारवें स्थान यानी कि टेन थाउजेंड्स प्लेस पर है। हम इस प्रश्न को कई तरीकों से हल कर सकते हैं। इस संख्या में ये सात दस हजारवें स्थान पर है, इसलिए हम इस संख्या को 727 बटा दस हजार लिख सकते हैं, क्योंकि ये सात इस संख्या के सबसे छोटे यानी कि दस हजारवें स्थान पर है, इसलिए ये 727 बटा दस हजार के समान है। अब हमने इसे भिन्न यानी कि फ्रैक्शन के रूप में लिख लिया है और इसे और अधिक सरल यानी कि सिंप्लीफाइड नहीं किया जा सकता। ये संख्या दो या पांच से विभाज्य यानी कि डिविजिबल नहीं है। ये संख्या तीन से विभाज्य नहीं है, जिसका अर्थ ये है कि ये छह और नौ से भी विभाज्य यानी कि डिविजिबल नहीं है और ये सात से भी विभाज्य नहीं है। ये एक अभाज्य संख्या यानी कि प्राइम नंबर हो सकती है और इस तरह हमने शून्य दशमलव शून्य सात दो सात को भिन्न के रूप में बदल लिया है।